जय हिंद दोस्तों, welcome back again my channel ANIL ARMY RIDER blogs. तो दोस्तों आपका तहे दिल से स्वागत है मेरे चैनल के ऊपर और आशा करता हूं कि आप लोग अपने घर पर स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे दोस्तों। तो दोस्तों मैं एक्स आर्मी एमएसीपी हवलदार अनिल कुमार आपके अपने चैनल में स्वागत करता हूं दोस्तों। तो दोस्तों आज का जो वीडियो है बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला दोस्तों, इसलिए जो भी बच्चे जो है आर्मी फिजिकल की तैयारी कर रहे हैं वो इस वीडियो को देखना ना भूलें दोस्तों, क्योंकि इसमें आज बहुत सारी आपको ऐसी टिप्स मिलने वाली हैं जो कि आपकी लाइफ में ज़िंदगी भर काम आने वाली है दोस्तों। जब तक आप चाहे सिविल में रहते हो या फिर आप indian army के अंदर नौकरी करते हो दोस्तों। तो दोस्तों फ़ायदा आपका है और वीडियो मैं सिर्फ आप लोगों के लिए बना रहा हूँ। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, हो सकता है वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाए बट इसमें जानकारी बहुत ज़्यादा मिलने वाली है आप लोगों का। आज आप आपको फिजिकल कैसे क्रैक करना है, 1600 मीटर कैसे क्रैक करनी है, पुशअप कैसे लगाने हैं, सीटअप कैसे लगाने हैं और आपको पुलअप्स कैसे लगाने हैं दोस्तों, ये सब आज इस वीडियो के अंदर मैं कवर करने वाला हूं और आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद वीडियो होने वाली है दोस्तों। तो दोस्तों आज बात करूंगा मैं physical army Indian physical test के बारे में दोस्तों। तो कैसे वो टेस्ट होता है दोस्तों, क्योंकि बहुत सारे बच्चे हैं जो कि एकेडमी ज्वाइन कर लेते हैं और उनको पता नहीं होता और काफ़ी सारे वो पैसे वहाँ पर अपने खर्च कर देते हैं। तो मैं उनके पैसे वो वहाँ पर क्या बचाना चाहता हूँ दोस्तों। यहाँ पर दोस्तों आपको कोई भी एकेडमी ज्वाइन करने की ज़रूरत नहीं है फिजिकल के लिए। आप घर घर में ही खुद खुद से मेहनत करके अगर आपके अंदर जोश है, जुनून है अपने आप को सही साबित करने का अगर, तो दोस्तों आप घर पे ही अपनी तैयारी कर सकते हो और अपने आप को एक indian army का सोल्जर बना सकते हो दोस्तों। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, मेरी कुछ टिप्स को आपको फॉलो करना पड़ेगा और उस वे पे चल के आप अपनी रनिंग को ज़रूर क्रैक कर पाओगे दोस्तों। और मैं गारंटी देता हूं दोस्तों, अगर आपने इन चीज़ों को फॉलो कर लिया तो आपको रनिंग में कोई पीछे छोड़ नहीं सकता दोस्तों। तो दोस्तों आपको क्या करना है, जो मैं चीज़ बता रहा हूं घर पे आपने वही चीज़ें क्या फॉलो करनी है अपनी रनिंग में। अगर आपकी रनिंग में सुधार नहीं आया तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो दोस्तों, आपकी रनिंग में सुधार जरूर आएगा दोस्तों, ये मेरी क्या गारंटी है। क्योंकि मैं जो चीज़ें एक्सपेरिमेंट की हुई हैं अपनी लाइफ के अंदर, जिन चीज़ों चीज़ें मेरी लाइफ में हुई हैं वही चीज़ों मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूं दोस्तों। तो दोस्तों सबसे पहले बात करता हूं यहाँ के indian army में होती है सबसे पहले फिजिकल के अंदर 1600 मीटर रनिंग, जिसे पास करना आपको बहुत ज़्यादा जरूरी होता है। लेकिन पास करने के साथ साथ दोस्तों फर्स्ट ग्रुप में आना आपके लिए बहुत ही निहायत जरूरी है, क्योंकि इससे आपके फिजिकल पर डिफेक्ट पड़ सकता है दोस्तों अगर आप ग्रुप सेकंड में आते हो दोस्तों यहाँ पर, क्योंकि आपको ग्रुप सेकंड में मार्क्स कम मिलते हैं दोस्तों, वहां पर आपके 20 मार्क्स वहां कट हो जाते हैं दोस्तों। अगर आप ग्रुप टू में आते हो दोस्तों तो आपको ग्रुप टू में नहीं ग्रुप वन में आना है दोस्तों। उसके लिए आपको आपका जोश, जुनून, आपकी मेहनत, आपका पसीना सब आपको बहाना पड़ेगा। अगर आप वो सब बहाने के लिए तैयार हो तो आप indian army के सोल्जर बनने के लिए भी तैयार हो दोस्तों। तो दोस्तों सबसे पहले मैं बात करूंगा 1600 मीटर की रनिंग, जिसमें कि कुछ ही कैंडिडेट क्या है फर्स्ट ग्रुप में क्या सफल हो पाते हैं आने के लिए दोस्तों, और कुछ उसमें नहीं आ पाते हैं दोस्तों। तो फर्स्ट ग्रुप में अगर आप आते हो तो आपको 60 मार्क्स मिलते हैं दोस्तों वहां पर, तो आप, आप अब आपको वहाँ पर क्या फुल मार्क्स मिलते हैं, यानी कि सिक्सटी मार्क, ठीक है दोस्तों। और अगर आप सेकंड ग्रुप में वहीं आ जाते हो तो आपको कितने मार्क्स मिलते हैं, फोर्टी मार्क्स मिलते हैं दोस्तों, जिससे आप जो है फाइनल में क्या हो सकता है, आपको मेरिट लिस्ट में आपका नाम आने से आपको दिक्कत आ सकती है दोस्तों। हो सकता है उन बीस मार्क्स की कमी से आपका जो नाम मेरिट लिस्ट में आना था वो ना आए दोस्तों। तो इसके लिए क्या करना है दोस्तों, आपको मेरी तीन बातों को फॉलो करना है, सिर्फ सिर्फ तीन बातों को दोस्तों। ध्यान से सुनना दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, बीच में स्किप नहीं करना दोस्तों। तो सबसे पहले सुबह उठने की प्रैक्टिस, आपको सबसे पहले क्या करना है, सुबह उठने की प्रैक्टिस फर्स्टली। सेकेंडली आपका रनिंग की स्पीड और स्टेमिना बढ़ाने की जो प्रैक्टिस है, सेकेंडली वो चीज करनी है दोस्तों। थर्ड, कुछ मेरी बातें हैं जिसके ऊपर आपको ध्यान देना होगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, इन्हीं तीनों बातों के आज हम आ, क्या डिस्कस करेंगे। इन तीनों बातों के ऊपर मैं आप लोगों आज आप लोगों को बताने वाला हूं दोस्तों। यदि आप indian army रैली की भर्ती कर रहे हैं तो दोस्तों कम से कम सुबह आपको साढ़े चार बजे उठना होगा दोस्तों। बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट्स होते हैं जिनको शुरुआत में सुबह सुबह उठना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है दोस्तों, लेकिन प्रतिदिन जब आप जल्दी नहीं उठते हो उसके कारण क्या होता है, लगातार आपकी प्रैक्टिस के ऊपर फर्क पड़ता है दोस्तों। तो आपको क्या करना है, सुबह जल्दी उठना है। जल्दी उठकर आपको क्या करना है, रनिंग की प्रैक्टिस करनी है। तो दोस्तों आपको साढ़े चार बजे उठने की आदत डालनी होगी दोस्तों। क्या आप तैयार हैं इस चीज़ के लिए? अगर आप तैयार हैं तो आप indian army में जाने के लिए भी अपने खुद का रास्ता बनाने के लिए तैयार हो दोस्तों। दोस्तों आपको ये चीज़ें करनी होगी, अपने आप से लड़ना होगा दोस्तों, इस इस भीड़ से लड़ना होगा। अगर आप लड़ने के लिए तैयार हो तो आप indian army में जाने के लिए भी तैयार हो दोस्तों। तो समझ लो दोस्तों, यहाँ पर क्या जो है आपकी आर्मी रनिंग में पास होने का जो है आपने ट्वेंटी परसेंट काम कर लिया है, अगर सुबह आप साढ़े चार बजे उठना स्टार्ट कर दी हो डेली रोज दोस्तों। वैसे तो indian army को ज्वाइन करना चाहते हो तो आपको देर तक सोने की आदत छोड़ देनी चाहिए दोस्तों। अगर आप indian army के में आना चाहते हो तो आपको जल्दी उठने की आदत ही डालनी पड़ेगी दोस्तों, क्योंकि वहां पर सुबह के आपको जल्दी उठाया जाता है दोस्तों। उठाया उठाया नहीं जाता है बल्कि आपको खुद ही उठना पड़ेगा दोस्तों वहां पर, क्योंकि उस टाइम आपके पास ऊपर क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है, आपको टाइमिंग दी दिया जाता है कि आपको इतने बजे ग्राउंड में पहुंचना है तो पहुंचना है, आप लेट नहीं हो सकते हो दोस्तों। तो वो चीज़ आदत आपको यहाँ पर क्या डालनी है दोस्तों। और दोस्तों अब मैं तो आपको कुछ बताऊंगा अर्ली मॉर्निंग उठने के लिए कुछ जो टिप्स हैं उसके बारे में बात करने वाला हूं दोस्तों। तो इनको अपने इन अर्ली मॉर्निंग टिप्स को अपने अपने जहन में भर लेना है दोस्तों। सबसे पहले बात करूं दोस्तों कि रात को सोते समय आपको क्या करना है, हल्का भोजन खाना है, जिससे क्या होगा कि आपको सुबह जब आप रनिंग से पहले क्या है फ्रेश महसूस करोगे एकदम एकदम। आप अगर रात को हल्का खाना खाना, अगर सुबह रनिंग करनी है तो रात में कभी भी आपने हैवी क्या है लंच डिनर नहीं करना है दोस्तों। यहाँ पर आपने रात को हमेशा हल्का खाना खाना है, सुबह अगर रनिंग करनी है दोस्तों। ये मेरा क्या फर्स्ट टिप्स है दोस्तों मॉर्निंग के लिए। सेकंड टिप्स है दोस्तों मेरा है रात को सो, सोने सोते समय क्या करना है आपने, रात को ज़्यादा देरी से सोने के बाद क्या है सुबह उठने में दिक्कत आ सकती है, इसलिए आपको आपने रात को क्या है जल्दी सोना है, लेट नहीं करना है आपने, लेट नाइट तक नहीं आपने जागना है दोस्तों। अब इससे क्या होगा, आपका प्रतिदिन आप रनिंग करने पर नहीं जा पाओगे अगर आप देर रात तक आप जागोगे, क्योंकि सुबह उठने में आपको दिक्कत आएगी दोस्तों। इसलिए आपको तकरीबन नौ नौ बजे के या नौ बजे करीब आपको सो जाना है दोस्तों यहाँ पर, या नौ साढ़े नौ जो भी आपका टाइमिंग है उस पर आप उससे लेट नहीं करना है दोस्तों। आपने रात को साढ़े नौ पी एम तक आपने सो जाना है बिल्कुल एकदम, जिससे क्या होगा सुबह के वक्त तक आपको भरपूर नींद मिल जाएगी और आप सुबह एकदम फ्रेश महसूस करोगे दोस्तों। दोस्तों ये जो टिप्स बता रहा हूँ दोस्तों आपकी लाइफ के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है। अगर आप घर पे रहकर ही अगर 1600 मीटर क्रैक करना चाहते हो, एक फौजी बनना चाहते हो दोस्तों, यदि आपको आर्मी रनिंग में सफल होना है तो आपको एक रनिंग पार्टनर का होना भी बहुत ज़्यादा जरूरी रखता है दोस्तों, अहमियत रखता है। इसलिए अपना एक रनिंग पार्टनर, अपना दोस्त आप बना सकते हो दोस्तों। आपका कोई कोच भी हो सकता है या कोई एक्स सर्विसमैन फौजी भी हो सकता है भाई। यानी कि रनिंग पार्टनर होने से क्या होगा, आपको डेली उठना पड़ेगा और रनिंग के लिए क्या आपको जाना पड़ेगा दोस्तों। एक आपकी हैबिट बन जाएगी कि मेरा फ्रेंड आ रहा है, मुझे इसके साथ दौड़ने के लिए जाना है, तो क्या होगा, आपकी हैबिट बन जाएगी दोस्तों। बात करूँ टिप्स नंबर फोर की दोस्तों, दिन में आप बिल्कुल भी नहीं सोना है आपको, आपको रात को ही नींद क्या है जल्दी आएगी। अगर आप दिन में नहीं सोगे तभी आपको रात को नींद जो है जल्दी आएगी और सुबह के आप जल्दी उठने में आपको मदद मिलेगी दोस्तों। तो ये चीज़ आपने करनी है। यहाँ पर अलार्म लगाकर सोएं ताकि एक ही अलार्म में आपको उठने में क्या है आपकी आदत बन जाए दोस्तों। अलार्म पक्का लगाना है जब भी आपने सुबह उठने का उठना है आपने, और सुबह आपने आलस नहीं करना है कभी उठने में। यदि आप लगातार इक्कीस दिन तक, तो आपका जो शेड्यूल है दोस्तों वो indian army की भर्ती से पहले। तो दोस्तों ये पार्ट था सिर्फ 1600 मीटर रनिंग का दोस्तों। अब मैं आप वीक वाइज आपको बताऊंगा वीक वाइज कैसे आपने अपना शेड्यूल बनाना है, वो भी मैं आपको उसके ऊपर भी वीडियो बनाऊंगा। इसके बाद जो वीडियो आएगी नेक्स्ट वीडियो उसके ऊपर आएगी दोस्तों। आशा करता हूँ मेरी वीडियो आप लोगों को अच्छी लग रही होगी। अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर लें, शेयर कर लें और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। और भी लोगों को तो ये जानकारी पहुंचाएं ताकि उन लोगों की कुछ हेल्प हो सके दोस्तों। तो मेरी सारी वीडियोस आपके लिए बिल्कुल इन्फॉर्मेटिव है, एकदम आपके लिए बेस्ट है दोस्तों। तो आप इस चैनल पर जरूर बने रहें और मेरी वीडियोज़ जरूर देखते रहें दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।